नमस्कार, स्वागत है आपका Bihari news में। मैं रत्न सेन भारती। आज हम बात करेंगे Upendra Kushwaha को लेकर। Bihar में सियासत पिछले कुछ दिनों से सक्रिय है। LJP और राजद के बाद अब JDU भी एक्शन के मोड में आ चुकी है। Bihar फिलहाल Corona और बाढ़ की दोहरी मार से जूझ रहा है। आपको बता दें कि प्रदेश में Corona के मामलों में कमी लाने के लिए और तीसरी लहर से बचाव के लिए छह माह में छह करोड़ टीकाकरण की शुरुआत की गई है। वहीं Bihar में monsoon सक्रिय होने के बाद से लगातार हो रही बारिश से प्रदेश में ज्यादातर जिलों में बाढ़ के हालात उत्पन्न हो गए हैं। खासकर Nepal से सटे इलाकों में बाढ़ का कहर जारी है। बाढ़ की स्थिति को ध्यान में रखते JDU के राष्ट्रीय संसदीय बोर्ड के अध्यक्ष Upendra Kushwaha को बड़ी जिम्मेवारी सौंपी गई है। आपको बता दें कि आगामी 10 जुलाई से Upendra Kushwaha Bihar के दौरे पर निकलेंगे, जिसकी शुरुआत वो पश्चिम चंपारण से करेंगे। इसको लेकर जानकारी देते हुए Upendra Kushwaha ने ट्वीट कर लिखा है कि पार्टी की तरफ से प्रदेश भर में उनके जिलावार दौरे सहित प्रवास का कार्यक्रम तय किया गया है। इसकी शुरुआत 10 जुलाई से की जाएगी। यात्रा की शुरुआत पश्चिम चंपारण जिले से की जाएगी। इस दौरान Corona, बाढ़ सहित अन्य प्राकृतिक आपदाओं से जूझ रहे आमजनों को राहत पहुंचाने के साथ ही मुख्यमंत्री द्वारा चलाई जा रही सरकारी योजनाओं का लाभ जरूरतमंदों तक पहुंचाने में JDU कार्यकर्ताओं की अधिकाधिक भूमिका सुनिश्चित करेंगे। आपको बता दें कि JDU Bihar में पिछले साल हुए विधानसभा चुनाव के नतीजों के बाद से लगातार सुधार की कोशिश कर रहा है। आपको बता दें कि केंद्रीय मंत्रिमंडल में JDU के विस्तारीकरण को देखते हुए पार्टी प्रदेश स्तर पर खुद को मजबूत करने में जुट गई है। बीते काफी समय से Bihar में विपक्षी दल लगातार ही जन समस्याओं का मुद्दा उठा रहे थे और इसी को लेकर सरकार पर निशाना भी साध रहे थे। ऐसे में अब JDU ने विपक्षी पार्टियों को जवाब देने का मन बना लिया है। इसके लिए कवायद भी तेज हो गई है। JDU अब एक बार फिर से Bihar में अपनी पुरानी धार लाना चाहती है। इसी कड़ी में JDU ने पार्टी के जमीनी और वरीय नेता Upendra Kushwaha को प्रदेश में भ्रमण की कमान सौंपी है, जिससे कि जनता के बीच में एक बार फिर से JDU अपनी पैठ को मजबूत बना सके। आपको बता दें कि CMNitishKumar के शुरुआती कार्यकाल की सराहना लोग खूब करते हैं। इस दौरान CMNitishKumar ने लोगों की समस्याओं को भी खूब सुना और उस पर अमल भी किया, लेकिन बाद के दिनों में CMNitishKumar द्वारा जनता दरबार लगाना बंद कर देगा, या हम यूं कहें कि लोगों की समस्याओं को भी नहीं सुना जा रहा था। इसका नतीजा हमने Bihar विधानसभा चुनाव 2020 में देखा, जिसमें JDU तीसरे नंबर की पार्टी बनकर सामने आई थी। ऐसे में अब JDU एक बार फिर से अपनी जमीन को मजबूत करना चाहती है। ऐसे में अब CMNitishKumar चाहते हैं कि लोगों के बीच में सरकार की योजनाओं के बारे में सही जानकारी पहुंचाई जा सके और इसको लेकर लोगों का फीडबैक भी लिया जा सके। बता दें कि Upendra Kushwaha इसी साल JDU में शामिल हुए थे। उन्होंने अपनी पार्टी को JDU में विलय कर लिया था। इसके बाद से CMNitishKumar और कुशवाहा के बीच में करीबियां देखकर अटकलें लगाई जा रही थी कि सीएम उन्हें आने वाले वक्त में बड़ी जिम्मेवारी सौंप सकते हैं, जो कुछ हद तक सही साबित होती नजर आ रही है। तो ये थी Upendra Kushwaha को लेकर जानकारी। Bihar और Bihar से जुड़ी हुई और भी ऐसे ही खबरों के लिए बने रहें Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाजत, धन्यवाद।